How to fix Redmi 4 incoming outgoing call drop and mic issues problem. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने Xiaomi के डिवाइस पे incoming outgoing call drop and mic issue इन सभी को आप कैसे फिक्स आउट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा जिसके थ्रू आप यहां पर प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, तो आप दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और दोस्तों अपना सॉल्यूशन ज़रूर कर ले, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको इनकमिंग पे भी प्रॉब्लम है। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों आपका जो आउटगोइंग है उसमें भी प्रॉब्लम है और कॉल ड्रॉप का इशू भी है और साथ ही साथ माइक प्रॉब्लम, ये सभी का प्रॉब्लम आपको हो रहा है। तो ये वीडियो को दोस्तों आपको क्या करना है, पूरा ही देख लेना है। ठीक है, मैं आपको सभी का सॉल्यूशन जो है स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो कम से कम दोस्तों मैं यहाँ पर आपको आठ से दस सॉल्यूशन दूंगा जिसको आप फॉलो करते हुए प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो थोड़ी क्यों ना लंबी हो जाए, आप वीडियो को पूरा ज़रूर से देख लेना। तो वीडियो शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक ज़रूर से कर लेना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या है, अगर आपको इस तरह का कोई भी इशू है तो आप अपने फ़ोन को जो है एक बार फ़्लाइट मोड कर, आई I mean mean, आप अपने फ़ोन को एक बार सबसे पहले रिस्टार्ट करके ही देखिए। ठीक है, रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो आप अपने सिम कार्ड को इजेक्ट करके इंसर्ट करके देखिए। ठीक है, अपने सिम कार्ड को मोबाइल के बाहर से निकालिए, मोबाइल बाहर, मोबाइल से बाहर निकालिए और उसको अच्छे से जो है एक बार अच्छे से प्रॉपरली जो है आप प्लेस करके देखिए, इंसर्ट करके देखिए। ठीक है, तो इससे आपका काम बन जाना चाहिए। तो देखिए करके, और अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है। ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते तो फिर दोस्तों आपको करना क्या है, आप दोस्तों अपने फ़ोन को एक बार फ़्लाइट मोड कर लेना। ठीक है, फ़्लाइट मोड करने के लिए दोस्तों आप यहाँ पे मोर ऑप्शन पे भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा एरोप्लेन मोड, तो उसको एक बार फ़्लाइट मोड कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपका नेटवर्क जो है वो सर्च करना शुरू हो जाएगा और उसके बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर इससे भी काम नहीं हो रहा है तो हम जाएंगे चौथा सॉल्यूशन पे। ठीक है, तो अभी तक दोस्तों हम तीन सॉल्यूशन यहाँ पर कर चुका है। अभी दोस्तों हम नंबर चार के जो सॉल्यूशन है उसमें जाएंगे। उसमें हमें क्या करना है, नेटवर्क को सॉल्व करना है। नेटवर्क कैसे सॉल्व करें, SIM card and mobile network पे जाए, सबसे पहले अपना सिम को ओपन करें और दोस्तों वोल्ट को इनेबल करते हुए आप अंदर पे जाइए और प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाके फोर जी को सेलेक्ट करें, क्योंकि फोर जी और वोल्ट यहाँ पर जब कनेक्ट हो जाते हैं तो आपके जो कॉल है वो एच डी कॉल हो जाते हैं। एच डी में आपको पता है सब कुछ क्लियर, ठीक है। तो ये दोस्तों एक सबसे अच्छा प्रोसेस है। तो आप दोस्तों यहाँ पर क्या कीजिएगा, इसको सेट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों अपना नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट कीजिए। उसके लिए आपको जाना है मोर ऑप्शन पे और नेटवर्क सेटिंग को जाके एक बार रीसेट करना है। उसके लिए आपको रीसेट सेटिंग पर टिक कर देना है और उसके बाद अपना मोबाइल पासवर्ड भर के यहाँ पर ओके करके इसको रीसेट कर देना है। तो इसके बाद दोस्तों मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करें और चेक करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो चुका होगा, ठीक है। तो अगर आपका प्रॉब्लम इतने में सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर इससे भी आपका जो प्रॉब्लम है अगर वो सॉल्व नहीं हो पाते तो आप जाइए दोस्तों अपने मोबाइल सेटिंग पे, अबाउट फ़ोन को ओपन करें, इंटरनल स्टोरेज को यहाँ पर टैप कीजिए जब तक कि आपको टेस्टिंग मोड ना मिल जाए। आपको लगातार टैप करना है इंटरनल स्टोरेज के अंदर पे। उसके बाद आपका सिम कहाँ पे है वो चेक करें। अगर सिम वन पे जो सिम है उसमें प्रॉब्लम है तो सिम फ़ोन इन्फॉर्मेशन वन को ओपन करें। अगर सिम टू पे है तो फ़ोन इन्फो टू, ठीक है, याद रखिए यहाँ पर। और यहाँ पे आपको करना क्या है, जो मोबाइल रेडियो पावर यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसको बंद करके ऑफ कर देना है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो वेट करना है आपको दो मिनट, ठीक है। उसके बाद इसको ऑन कर देना है। तो क्या होगा दोस्तों, आप जब यहाँ से बैक करोगे तो आपका नेटवर्क खुद ब खुद रिफ्रेश हो जाएगा। और अगर आप थोड़ी देर वेट करते हैं तो रेडियो पावर ऑफ हो जाने की वजह से आपका नेटवर्क चला जाएगा, तो डरने की कोई बात नहीं है। आप उसको दोबारा से ऑन कीजिए और उसके बाद ट्राई करके देखिए, कम्प्लीटली प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो जाएगा, ठीक है। तो कई बार दोस्तों इसके वजह से इशू आते हैं। तो आप देख सकते हैं रेडियो पावर कट करने की वजह से अभी जो है नेटवर्क थोड़ी देर बाद जाके वापस आ रहा है, ठीक है। तो ये करके देखिए, इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो कई लोगों का इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। अगर आपका सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर फिर भी प्रॉब्लम आते हैं तो आप दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके, ठीक है, यहाँ पे अपना जो फ़ोन सर्विस है उसको एक बार चेक करें। फ़ोन सर्विस दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा मैनेज ऐप के अंदर पे। मैनेज ऐप पर जाइए और अपना जो फ़ोन सर्विस है उसको ढूंढ निकालिए, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना है और उसके बाद फ़ोन सर्विस पर जाना है, फोर्स स्टॉप कर देना है, ओके करना है, क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके कर देना है। तो सारे जो चीज़ें हैं उसको क्लियर वगैरह करने के बाद दोस्तों ऐप परमिशन चेक करते हैं, तो कोई परमिशन यहाँ पर अलाउ करने की ज़रूरत नहीं है। अभी दोस्तों आप यहाँ पर इसको बैक करें। बैक करने के बाद दोस्तों आप जो है अपने कॉल डायलर के अंदर पे जाइए, उसके बाद थ्री लाइंस पर क्लिक करना है, सेटिंग पर जाना है और आपके जो यहाँ पर कॉल बेरिंग है, ठीक है, उसको ढूंढ निकालना है। तो एडवांस सेटिंग के अंदर पे आपको कॉल बेरिंग यहाँ पे मिल जाएगा। तो कॉल बेरिंग पर जाइए और चेक कीजिए, ऑल Outgoing कॉल और ऑल इनकमिंग कॉल दोनों ही आपका जो है यहाँ पर बंद होना चाहिए। अगर यहाँ पर दोस्तों आपका ऑल इनकमिंग कॉल या फिर Outgoing कॉल में से कोई भी जो यहाँ पर ऑप्शन है वो ऑन हो जाता है कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, मेरा दोस्तों यहाँ पर जो है मुझे पता भी नहीं था कि मेरा इनकमिंग कॉल यहाँ पर बंद हो गया है, ठीक है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर जो है पासवर्ड के मदद से इसको बंद करना है। तो यहाँ पे दोस्तों पासवर्ड जो है उसको देने के बाद आपको ऑल Outgoing कॉल और इनकमिंग कॉल दोनों को बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए, आई मीन मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके ही आपको चेक करना है और उसके बाद आपको Problem Solved हो चुका होगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो यहाँ पर इशू है, call drop problem, incoming call, outgoing call, mic issue, तो सब कुछ वो यही पर फिक्स हो जाएगा, ठीक है। जहाँ तक माइक की बात आते हैं तो माइक दोस्तों यहाँ पर आपका हार्डवेयर इशू भी हो सकते हैं। तो हार्डवेयर इशू में दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, सिंपली जाइए टेक्नीशियन के पास और उनके पास जाके भी माइक प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। या तो फिर अपना कॉलिंग के बाद, कॉलिंग के वक्त जो है आप अपने ईयरफोन भी यूज़ कर सकते हैं और ईयरफोन का माइक जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो बस दोस्तों ये सब सॉल्यूशन आप करके देखिए, इससे जो है दोस्तों आपको काफ़ी मदद मिलेगा और आपका जो प्रॉब्लम है वो भी फिक्स हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मान लीजिए बाई एनी चांस अगर आपको वही सेम टू सेम प्रॉब्लम आ जाते है दोबारा से, तो सेटिंग पर जाइए और अपना जो यहाँ पर दोस्तों अबाउट फ़ोन है उसको ओपन करिए, सिस्टम अपडेट पर जाके आपने मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करके देखिए, ठीक है। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट रहने से इस तरह का जो इशू है वो फिक्स्ड हो जाएगा बिल्कुल आसानी से। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, वन नाइन एट या फिर वन टू वन पर कॉल कर सकते हैं, जो कि आपके नेटवर्क ऑपरेटर के साथ आप बात कर सकते हैं और उनको बात करके भी देख सकते हैं कि ऐसा प्रॉब्लम जो है वो क्यों हो रहा है, ठीक है। तो कभी-कभी नेटवर्क की वजह से भी हो जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम को टोटली फिक्स करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, मोबाइल को रीसेट भी कर सकते हैं। मोबाइल रीसेट करने के लिए दोस्तों आपको जाना होगा आपके फ़ोन के सेटिंग पर, ठीक है। तो कहाँ पर है वो सेटिंग, एडिशनल सेटिंग पर। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, बैकअप एंड रीसेट पर जाइए और फैक्ट्री रीसेट पर क्लिक करते हुए अपने मोबाइल को रीसेट कर दीजिए और रीसेट के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो कम्प्लीटली फिक्स्ड हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है यहाँ पर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और दोस्तों आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी इशू नहीं होगा और आपका प्रॉब्लम कम्प्लीटली फिक्स, ठीक है। तो मैंने आपको बहुत सारे सॉल्यूशन दे दिया है, पूरा सॉल्यूशन ट्राई कर कीजिए तो यहाँ पर दोस्तों ऐसा कोई भी सॉल्यूशन मैंने नहीं छोड़ा है जिसके वजह से आपका प्रॉब्लम यहाँ पर फिक्स ना हो। तो प्रॉब्लम जो है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो सॉल्यूशन को आपको अच्छे से करना होगा और अगर आपको कोई भी दिक्कतें आ जाता है तो आप हमें अच्छे से जो है कमेंट सेक्शन पर पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.